जैसा कि पूरे भारत देश में लागडाउन है तो इसलिए विश्विद्याले के निर्देशा अनुसार और महाविद्याले के आदेशा अनुसार आपके ऑनलाइन क्लासेज चलने हैं हम बात करेंगे सेकेंड सेमिस्टर की आपके जो आपका थर्ड पेपर है फंडामेंटल ओफ इंटमोलोजी के अंतरगत हम कीट विज्ञान का अध्यन करेंगे हम बात करेंगे कीट विज्ञान का अंतरगत जो हमारे किर्शी कारे में लाबदायक और हानिकारक कीट हैं हम उन कीटों का अध्यन करते हैं आपके सलेबस के अनुसार आपका थर्ड पेपर ag20332-1 हम बात करेंगे की इंटमोलोजी है क्या इंटमोलोजी कीट विज्ञान इंटमोलोजी आपका दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है जैसा की आप देख पा रहे हैं इन्टमोलोजी दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है और ये ग्रीक भाशा से लिया गया है वो दो शब्द इन्टमोन प्लस लॉगस इन्टमोन का अरथ हे कीट लॉगस का अरथ हे ग्यान अरथात अध्यन करना हम बात करेंगे entomology की definition की तो वह विज्ञान जिसके अंतरगत हम कीटों का अध्यन करते हैं कीट विज्ञान entomology कहलाता है तो संपूर कीट विज्ञान को निम लिखित विश्यों पे बाटा गया है यानि किस किस आधार पर हम कीटों के अध्यन करते हैं जिसमें आपका पहला नंबर है दैहिक आकारिकी morphology इसके अंतरगत हम कीटों के शरीरिक रचनाओं का अध्यन करते हैं आपका दूसरा है एनाटॉमी एनाटॉमी के अंतरगत हम कीटों के आंतरिक अंगों का अध्यन करते हैं आंतरिकंग जैसे आपके body wall तंतरिका अध्यन करते हैं तीसरा है आपका आउतिकी histology histology इसके अंतरगत हम कोशकाओं का कीटों की कोशकाओं और उनके उतकों का अध्यन करते हैं चोथा है आपका कोशका तत्तों, cytology कोशका में पाए जाने वाले तत्तों का अध्यन करते हैं जैसा कि अभी आपने पढ़ा कि histology histology के अंतरगत कीटों के उतकों का अध्यन करते हैं और उनकी कोशकाओं का अध्यन करते हैं लेकिन साइटोलोजी के अंतरगत हम कोश्का में पाए जाने वाले तत्तों का अध्यन करते हैं साइटोलोजी के अंतरगत फिर आपका पांच नमबर पे है फिजियोलोजी कारिकी इसके अंतरगत शरीर के कारियों तथा परतिक्रियाओं के बारे में अध्यन करते हैं जैसा कि आपको एक्जाम्पल के तौर पे दिख रहा होगा कि भोजन का वित्रण एवम मल उत्सरजन यानि कीटो का भोजन को ग्रहन करना और सारीरिक आंतरिक प्रोसेस के दोरा मल को उत्सरजन करने का जो हम इस कारे पर उसके अध्यन करते हैं उसे हम कहते हैं कारेकी फिजि टैक्सोनॉमी के अंतरगत हम कीटों के आकार उनकी बनावट तथा उनके अपने व्योहार के आधार पर वरगी करण करते हैं फिर आपका है भूड तत्व इंब्रियो लौजी इंब्रियो लौजी के अंतरगत अंडे से भूड का विकास तथा परण बनने के रूपांत्रण का अध्यन करते हैं जैसे किसी कीट ने एक अंडा दिया अंडे देने के बाद अंडे से उसके निम्फ का निकलना निम्फ के बाद परौड होना परौड के बाद उसके एक मैच श्योर अवस्था में जाने की जो क्रियाओं का हम अध्यन करते उसे हम इंब्रोलोजी के अंतरगत रखते हैं फिर आपका है ब्रांचिस ऑफ इंटमोलोजी इंटमोलोजी डिस्टिब्यूशन के हम बात करेंगे तो पहला है एग्रिकल्चर इंटमोलोजी हम जो अध्यन करेंगे अपनी इस स्लेबस के अनुसार वो होगा एग्रिकल्चर इंटमोलोजी Agriculture Entomology में हम उन कीटों का अध्यन करेंगे जो कीट हमारे किशी कारियों में लाबदायक और हानिकारक होते हैं दूसरा है आपका Medical Entomology Medical Entomology अर्थात हम उन कीटों का अध्यन करेंगे जोकी और शदियों के रूप में लाबदायक और हानिकारक रूप में पाए जाते हैं फिर आप जैसा कि देख पा रहे हैं C. Veterinary Entomology यहनी चिकित्सिय विभाग में जोकी लाबदायक और हानिकारक रूप में पाए जाते हैं उनका अध्यन हम करते हैं Industrial Entomology जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इंडरस्टियल इंटमोलाजी में कीट लाबदायक भी होते हैं और हानिकारक भी होते हैं लाबदायक कीट जैसे लाख आपका मदुमक्खी जिससे आपकी शहेद पादन होती है और आपका हानिकारक कीड जैसे दीमक जो गोदामों में रहकर आपके रखे हुए स्टोरेज अनाजों को नुकसान पहुचाती है फिर फॉरस्ट इंटमोलाजी और पैलियो इंटमोलाजी पैलियो इंटमोलाजी का अर्थ यह है कि हम उन कीटों का अध्यन करते हैं जो की विलुप्त हो गये हैं और उन कीटों का हम अध्यन करते हैं अब हम बात करेंगे कीट कीट क्या है what is this insect तो हम बात करेंगे insect a small animal with six legs two pairs of wing and body which is divided into three parts three parts कौन है जैसा कि आप देख पा रहे हैं head, thorax, abdomen head, sir, thorax, watch, abdomen उसके उदर head जो होता है head पे keto के तो compound I और antenna पाई आती है thorax, जिस पर wings और three pair legs पाई आते हैं और abdomen जो की खंडित होता है जिस पे जन्नांग पाई जाते हैं अब हम बात करेंगे हिंदी भी देखेंगे कि संग आर्थो पोड़ा में पाई जाने वाले जीवों को कीट कहते हैं या खंड युक्त होते हैं तथा शरीर तीन भागों में बटा होता है तथा तीन जोड़े पैर होते हैं कीट कहलाते हैं कीटों की कुछ मुखे विशेष्टाय होती हैं जैसे कीटो का शरीर खंडों से मिलकर बना होता है इनके शरीर के बाहे कंकाल काफी मजबूत होते हैं जो की आंतरिक अंगों की रच्छा करता है बाहे कंकाल काईटिन का बना होता है सिर छे खंडों का बना होता है हम बात करेंगे थोरेक्स की तो थोरेक्स तीन खंडों का बना होता है जिस पे लेक्स और विंग्स प्रजेंट होते हैं जैसे अग्रवच, प्रोथेरेक्स, मध्यवच, मीजो थोरेक्स और पश्चवत, मेटा थोरेक्स इन तीनों खंडों पर आपके लेक्स और विंग जो होते हैं उपस्थित भी होते ह उदर 11 खंडों का बना होता है जैसा कि आपको पहले बताया गया कि abdomen जो होता है वो 11 खंडों का बना होता है इनके खंडों में जनांग पाए जाते हैं समय समय पर की तुचा को त्यागते हैं जो तुचा को त्यागते हैं उस किरिया को हम निर्मोचन या मॉल्टिंग कहते हैं जैसा कि आप इस फीगर में देख पा रहे हैं कि कीट है कीट के उपरी भाग में कीट के उपरी भाग में सर के सिर में आपके दो एंटनी और दो कमपाउंड आई पाई गई है यह है कीट का पहला भाग जो की हेड है हेड पे दो कमपाउंड आई और दो एंटनी होती है दूसरा भाग है थॉरेक्स तो थॉरेक्स में हम देखते हैं जिसको हम कहते हैं वच्छ हमने आपको बताया था अभी पहले कि वच्च पर three pairs leg, three pairs leg होते हैं, जो कि आप देख पा रहे हैं, three pairs leg होते हैं और wing उपस्थित होती है, अर्थात पर होते हैं, लेकिन पर कभी-कभी उपस्थित होते हैं, और कभी-कभी उपस्थित नहीं होते हैं, आपका जो तीसरा खंड ह कीटो का तीसरा खंड है वो है abdomen, abdomen जिसको हम उदर कहते हैं यह जरनांग पाया जाने वाला अंग होता है, इसमें कीटो के जरनांग पाये जाते हैं, तो यह रहा कीटो का संपूर अध्यन, हम आगे की क्लास में बात करेंगे आपके head, thorax, I mean कीटो के head, thorax और abdomen के संपूर ग्यान, विस्तिरित अध्यन करेंगे, thank you.